हलो दोस्तों आज के वीडियो के तुरू मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने Hikkanet अप्लिकेशन को यूज करते हैं अपने DVR को लाइब देखने के लिए जैसे हम लोग DVR को live देखते हैं जो mobile की screen है उसके उपर lock button आ जाता है और वहाँ पर press करते ही हमें encryption key input the encryption key करके push रहा है तो उस problem को हमें किस तरह से solve करना है DVR के अंदर हम लोग जैसे ही जाएंगे live view मिलेगा यहाँ पर playback option है यहाँ पर search option दिया हुआ है यहाँ पर है configuration configuration के option में उपर की तरफ में system दिया हुआ है जैसे यहां से system को close कर लेता हूं नीचे यहाँ पे network कर जेता हूं नीचे उसके general option दिया हुआ है यहाँ पर platform. प्लेक्टफॉर्म यहां का घरिज्सी तो हमारे इन्क्रिप्चिन की वेरिफुकेशन है आपको मिलते रहेंगे चलिए